दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपकी अपने यूट्यूब चैनल के उशना फैंटेसी में और आज हम बात करेंगे टीटैन मैच के बारे में जो कि यहां से खेला जाएगा होर वसर डबलू आईएम के बीच दोस्तों यह मैच आपके इनवेस्टमेंच के लिए काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रम प्लेयर होने वाले जिनका सेलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे कौनसे वो player होने वाले साथ ही साथ में कौन सा batsman का betting करेगा कौन सा ballar का bowling करेगा सारा मैं आपको इस वीडियो में detail के साथ बताओंगा तो वीडियो को एंटेक जरूर देखिएगा दोस्तो अगर बात करें हमारे टेलिग्राम चैनल के बारे में हमारे टेलिग्राम चैनल का नाम है किरशना फेंटेसी आप देख सकते हो दोस्तो इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगी तो आपको टेलिग्राम चनल को जोइन कर लेना है टेलिग्राम का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया वाए और डिस्केशन बॉक्स में दिया वाए अगर मैं आपको डीसन मैचेस का रिजल्ट भी बताओ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में आपको टेलिग्राम से आपको जरूर जोइन हो जाना है क्योंकि हर एक फाइनल अपडेट आपको टेलिग्राम पे ही मिलने वाला है दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है जो भी भाई नय है हमारी यूटीब चैनल पर पहली बार आए तो देखो यार यूटीब चैनल को जरूर सब्सक्काइब कर लिजेगा और साथ ही साथ में इस वीडियो को भी आपको लाइक कर देना है दोस्तों क्योंकि आद देखो एक वीडियो बनाने के लिए काफी जादा महनत लगती है तो अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे चैनल को सब्सक्काइब करोगे देखा जाए तो अलमोस्ट लोग वेयर को ही अपनी टीम में रखेंगे अब दोनों के बैटिंग ओर के बारे में बात करें दोनों नम्बर 6 पे बैटिंग करेंगे साथ ही साथ में दोनों विकेट कीपिंग करेंगे तो एक्स्रा कुछ पॉइंट आपको दे सकते हैं चो आर की टीम पहले बैटिंग करेगी तो हमें मुरे को अपनी टीम में लेके चल देना है दोस्तो बैटिंग के बारे में अगर हम बात करें जॉर्ज का आपके पास एक अच्छा उप्शन होने वाला है इस मैच में आपको ओपन करते वे नज़ राएंगे हाला कि रीसंड के अगर पांच मैचिस के बारे में बात करें तो इन्होंने जो है 100 प्लस रण करें बट एक अच्छे प्लेयर है रिकॉर्ड इनका काफी अच्छा राये दोस्तो आप इनको अपनी टीम में जरूर लेके चल सकते हैं लियोर्ड के बारे में अगर हम बात करें दोस्तो टीम लियोर्ड ओपन करते वे नज़ राएंगे एक हार्ड इटर बैट्स मेंने रीसंड में 41 रन करें थर्टी एट रन करें तो काफी अच्छी इनकी पर्फोमेंस राया 41 रन जो करें थे वो 12 बैट्स में करें जबकि 38 रन करें वो 15 बैट्स में तो हार्ड इटर बैट्स मेंने आपके लिए इंपोर्टेंट हो जाते हैं तो इनको आप लेके चल सकते हो विजे के बारे में बात करें ओपन करते हुए आपको इस मैच में नज़र आएंगे ये भी एक हार्ड इटर बैट्स मेंने रीशन में 33 रन करें थे दोस्तो 14 बैट्स में और 12 रन करें थे 12 पे आउट हो गए थे 5 बैट्स में एड़ट्स की बारे में बात करें दोस्तो यहां से नमबर 3 आपको इस मैच में खेलेंगे रीशन में 20 रन करें उससे पहले 55 रन करें अच्छी प्लेयर है दोस्तो इनको आपको लेके चल लेना है चार आपके पास अच्छे यहां से बैटिंग से ऑप्शन हो जाते हैं जिन आलराउंडर में हैं लेकिन बॉलिंग शायद आपको नहीं करवाएंगे बॉलिंग दोस्तो वहीं अगर हम यहां से बात करें है घरी के बारे में अब यहाँ से अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर बैनिंग के बारे में तो एक और आपके पास अच्छे उप्शन है बैटिंग ओड़ा थोड़ा नीचे रह जाता है बट बॉलिंग काफी नीचे रह जाता है निकाले और अगर बैटिंग से बात करें 70 प्लस इन्होंने रन करें है CVC आप इनको करके चल सकते हो वही यहाँ पर आर लेम के बारे में अगर हम बात करें दोस्तो परफॉमेंस के बारे में देखो यदि इनकी टीम पहले बॉलिंग करती नहीं एक अच्छे ऑप्शन हो जात है विपल के बारे में अगर हम बात करें दोस्तो परफॉमेंस के बारे में चारलि विपल नंबर तीन पे आपको देखो इक टो बैटिंग करते वे बात करें दोस्तों बॉलिंग के बारे में जॉर्डन का आपके पास option होने वाला है अगर हम बात करें इनके performance के बारे में किस टाइप का रहता देखो देख में भी बालिंग करवा लेते रीसन के चार मैचिस के बारे में बात करें पांच विकेड निकाले पहले बालिंग करेगी टीम तो हम जरूर लेके चलेंगे Speller के बारे में अगर हम बात करें दोस्तो यहां से Last win में 2 wicket निकाले थे एक अच्छे option बन सकते हैं Second inks में ज़्यादा अच्छे option बन सकते हैं Griff तोस्तो एक wicket taker baller आप इनको बोल सकते हो Continue wicket निकालते लाश्वन में 2 wicket निकाले उससे पहले एक विकेट फिर दो विकेट तो आपके लिए अच्छे option मन सकते है पलसेर के बारे में अगर हम बात करें performance के बारे में दोस्तो किस टाइब करेता है देखो इनके ओवर अगर आखा कोई confirm नहीं है कि करवाते भी या नहीं तो इसलिए इनको skip करके चल सकते हो ए जोर्ज के बारे में हम बात करें दोस्तो second inks में आपके लिए benefit दे सकते अभी तक recent के बारे में बात करें दो matches में आपके दो wicket इनों निकाले बल्विन के बारे में अगर हम बात करें performance के बारे में देखो spin balling करवाएंगे और spinner जो है न second inks में ज़्यादा आपके लिए अच्छा option मन सकता है तो यदि इनकी team batting करें तो आप इनको try कर सकते हो खास कर ग्रैंड लिग में तो रखी सकते हो दोस्तो withlock के बारे में बात करें over अगरा कर सकते है फिलाल मैं आसे grift को अपने team में लेके चल रहा हूँ वहीं captain और voice captain के बारे में हम बात करें जिनको आप cvc कर सकते हैं इस match में देखो ए मलीक आपके पास अच्छे option होने वाले banning को आप कर सकते हो लेकिन देखो इनका batting order का कोई confirm नहीं रहता batting order बहुत नीचे हो जाता है अब only balling के इसाब से करना है तो मैं आपको तब suggest करूँ है जब इनकी team balling करे क्योंकि first balling में यह आपको wicket जादा निकाल के दे सकते हैं दोस्तो वहीं अगर आपको विपल को करना है तो विपल को आपको second inks में करना है यदि इनकी team पहले batting करती है तो आप विपल के साथ जा सकते है CVC और balling करती है तो banning के साथ आप जा सकते हैं दोस्तो बाकी मुझे लग रहा है ए मलीक आपके पास एक अच्छे option मन सकते है जिनको इस match में आप जो है CVC बना के चल सकते हो और voice captain के बारे में बात करें दोस्तो जिनको आप voice captain कर सकते हो यहाँ से adwords एक अच्छे option मन जाते ताबर तोड प्लेयर भी आप इनको बोल सकते हो लियोड भी एक अच्छे option है फिलाल तो मैं यहाँ से जिनको voice captain कर रहा हूँ टेलिग्राम चैनल को जोइन कर लीजिए दोस्तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो आपको तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजेगा